बहुजन समाज के दम पर आ रहे हैं। मुन्ना शुक्ला के तरह जातिवादी नहीं है। जेल में होना चाहिए इस आदमी को। ये जाति सूचक शब्द है, एस सी एक्ट में आदमी जेल जाना चाहिए था।
एफआईआर तो हो चुका है लेकिन अभी तक नहीं गए लेकिन उनकी तो
जब हम लोग बनेंगे सांसद तो जेल जाएँगे। ऐसे लोग समाज के लिए खतरनाक है जिनके दिमाग में आज भी मनुस्मृति है, जो जाति के नाम पर अपने आप को ऊँचा कहता है और दूसरे को नीचा कहता है। ये सब आदमी जेल जाना चाहिए, संसद नहीं। चिराग जी का घर तोड़ने वाली, रामविलास जी का बारह जनपद से सामान फेंकवाने वाली यही वीणा देवी हैं। तो पचहत्तर साल की इस बार कह तो रहे पचहत्तर साल की गुलामी खत्म हो गई, आप लिख लीजिए चार तारीख को मिलिएगा हमसे। तो आज कुर्मी, कोयरी, कुशवाहा, यादव बने रहिएगा तो फिर आप संसद नहीं जा पाइएगा। आज आपको बहुजन बनना होगा, S C S T O B C को एकजुट होना पड़ेगा, अल्पसंख्यकों को एकजुट होना पड़ेगा। और 10 परसेंट लोग जो 90 परसेंट जगह पर कब्जा जमाए हुए हैं, चाहे संसद हो चाहे नौकरी हो, बिहार में जो जाति जनगणना हुआ है दस परसेंट जो जनरल वाले लोग हैं, उन्हीं का मीडिया, उन्हीं का कोर्ट कचहरी, उन्हीं का पुलिस थाना। अब सोचिए राकेश पासवान की हत्या हो गई, उन्हीं के परिवार से किसी को टिकट दे देते।
वैशाली से आप लड़ रहे हैं तो मुख्य आपका थीम क्या होगा, आपका चुनावी मैनिफेस्टो क्या होगा?
चुनावी मैनिफेस्टो संविधान है, संविधान में जो संवैधानिक अधिकार है दलित, पिछड़े, आदिवासी, अल्पसंख्यकों को वो पर मिले। और पिछले पचहत्तर साल से रिप्रेजेंटेशन नहीं है वैशाली में। वैशाली में सिर्फ रोटी जल गया है, पचहत्तर साल से एक भी पिछड़ा, दलित या अल्पसंख्यक अब तक संसद नहीं पहुंचा है।
इसको आप कैसे इसको सुधार कीजिएगा इसमें?
रिप्रेजेंटेशन का सवाल है ना, अभी जाति जनगणना हुआ है बिहार में, नब्बे परसेंट लोग, सौ में नब्बे आदमी दलित, पिछड़ा, अल्पसंख्यक है या आदिवासी है।
जी।
आप सोचिए वैशाली जो लोकतंत्र की जननी है, जहाँ से लोकतंत्र की शुरुआत हुई, भगवान महावीर की धरती, भगवान बुद्ध ने सबसे ज़्यादा वहाँ निवास किया है, सम्राट अशोक की धरती, वहाँ से जो नब्बे परसेंट वाले लोग हैं दलित, पिछड़े, अल्पसंख्यक, वो आज तक संसद ही नहीं गए हैं। तो ये कितनी बड़ी बदकिस्मती की बात है। सम्राट अशोक की धरती से, भगवान बुद्ध की धरती से उनका मूल निवासी आज तक संसद नहीं गया। तो हम वही रिप्रेजेंटेशन की लड़ाई लड़ रहे हैं।
सर हमें ये बताइए, ये संसद कैसे जाएंगे, इसमें सबसे बड़ा चूक हो क्या रहा है, ये अपने अधिकार को नहीं समझ पा रहे, इसमें कौन जिम्मेवार है सर?
हम लोग देखिए, हम लोग को ये तो लंबी बात हो जाएगी। 2000 साल से हम लोग को जाति के नाम पर तोड़ा गया, जाति के नाम पर हम लोग अलग अलग बटे रहे, जाति में हमको बांट दिया गया, कोई शूद्र है, कोई अछूत है, कोई कुर्मी है, कोई कोयरी है, कोई कुशवाहा है।
जी जी।
आज सबके साथ वही व्यवस्था हुआ, पढ़ने नहीं देंगे, संपत्ति नहीं रख सकते हो, बिजनेस नहीं कर सकते हो। अब जब बाबा साहब का संविधान आया तब हम लोग S C, S T, O B C, general अल्पसंख्यक हुए, जातियों को उन्होंने एक जगह किया, बीपी मंडल ने जातियों को खत्म किया। तो आज कुर्मी, कोयरी, कुशवाहा, यादव बने रहिएगा तो फिर आप संसद नहीं जा पाइएगा।
आज आपको बहुजन बनना होगा, S C S T O B C को एकजुट होना पड़ेगा, अल्पसंख्यकों को एकजुट होना पड़ेगा। और 10 परसेंट लोग जो 90 परसेंट जगह पर कब्जा जमाए हुए हैं, चाहे संसद हो, चाहे नौकरी हो, चाहे कोर्ट कचहरी हो, चाहे मीडिया में हो, मीडिया में तो एको गो ना है, सब वही लोग हैं। दस परसेंट जो बिहार में जो जाति जनगणना हुआ है, दस परसेंट जो जनरल वाले लोग हैं, उन्हीं का मीडिया, उन्हीं का कोर्ट कचहरी, उन्हीं का पुलिस थाना। अब सोचिए राकेश पासवान की हत्या हो गई, उन्हीं के परिवार से किसी को टिकट दे देते। आप आज एफ आई आर नहीं लिखा सकते हैं। तो इस देश में जो भी मिला है S C S T O B C को, बहुजनों को, वो संविधान की वजह से मिला है, संविधान लागू होने के बाद। तो अब लोकतंत्र चूंकि हर ताले की चाबी है, सत्ता हर ताले की चाबी है, अगर संसद जाएंगे नब्बे percent S C S T O B C बहुजन, तब उनका बिजनेसमैन बन पाएगा, तब वो ठेकेदार बन पाएंगे। जे जात का संसद रहेगा वही जात के ठेकेदार होगा। तो ये वैशाली के लोग समझ गए हैं अब।
सर आप जानते हैं जिनसे आप आपके सामने जो प्रत्याशी हैं, जिनसे आपको आपको मुन्ना शुक्ला वैशाली से लड़ रहे हैं सर, तो वीणा देवी ये बहुत बड़े प्रत्याशी हैं।
कौन है? हाँ। हाँ।
और आप जो बहुत
हाँ, मतलब बहुत बड़े प्रत्याशी, मतलब कैसे में बड़े हैं?
धन में, बाहुबली में, और आप बाहुबल में भी आपसे आगे, लेकिन वोट में बड़े हैं।
हाँ। हम वोट में बड़े हैं।
लेकिन सर आप कैसे समझाइएगा अपने जनता को, जो आप परसेंटेज की बात कर रहे हैं सेवेंटी फाइव परसेंट, वो तो पढ़े लिखे ही नहीं, वो तो खुद अपना अधिकार को नहीं समझ रहे, उनको आपको समझाना है।
हाँ। ये लोग नहीं थे, इन, इन, इन लोगों से नहीं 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 नहीं, ये आप कह रहे हैं ना, आप जाके लोगों से मिलिए ना। हम लोग पढ़े लिखे नहीं थे, अब पढ़े लिखे हैं।
सर सर बिहार में जो शिक्षा की स्थिति है ना सर, अगर आप बात करते हैं तो सर
हम्म। अरे भाई साहब, आप सुनिए, आप, आप बिहार उड़ती चिड़िया को हल्दी लगाता है। लालू यादव कहाँ के हैं?
बिहार के हैं, बिल्कुल बिहार के हैं, बिहार के हैं सर, सब बिहार के हैं, बिहार के हैं, बिहार के हैं।
रामविलास पासवान कहाँ के हैं? जननायक कर्पूरी ठाकुर कहाँ के हैं? जगदेव बाबू कहाँ के हैं? तथागत बुद्ध कहाँ से थे? सम्राट अशोक कहाँ से थे? आप कह रहे हैं बिहार के लोग पढ़े लिखे नहीं हैं। अरे सुन तो लीजिए भाई, socialjustice की धरती है ये।
सर, बिहार बिल्कुल।
जातिवादियों को इस देश बिहार ने पैंतीस साल से बाहर कर रखा है।
सर एक बात बोल रहे हैं सर, बिहार में सिर्फ पॉलिटिक्स कार्ड खेला जाता है, लेकिन सच्चाई अगर ज़मीनी स्तर पर देखा जाए सर तो शिक्षा आपको ऐसे ऐसे मूर्ख टीचर दिखा देंगे पूरे सरकारी में सर, जो पढ़ा रहे हैं, जो हम सेवेंटी नब्बे परसेंट बोल रहे हैं, उनका जो पढ़ाने वाला टीचर है उनको खुद पढ़ने नहीं आता सर, तो ऐसे लोग को हम शिक्षित करने जा रहे हैं
हाँ। अब देखिए, ये दो आप दूसरी बात कर रहे हैं, आप चुनाव से आगे टीचर पर, अब कल नाले की बात करने लगेगा। आप एक मुद्दे पर रहिए पत्रकार साहब, आप चुनाव पर बात कर रहे हैं कि टीचर पर पहले बात करें?
सर, एक ही मुद्दे पे हैं सर। नहीं सर, हम कह रहे हैं कि वो जो आपके जो जनता है,
आप हमसे चुनाव पर बात कर रहे हैं, जब हम चुनाव जीत के आएंगे तब टीचर वाला मामला देखेंगे।
चुनाव पे कर
अभी चुनाव पर बात कीजिए, हम भी पत्रकार हैं इसलिए कह रहे हैं, आप एक मुद्दे पर रहिए, या तो वैशाली पर बात कीजिए। मुन्ना शुक्ला और वीणा देवी पैसा से बड़े हो सकते हैं, धनबल से बड़े हो सकते हैं, वोट से नहीं। वोट बहुजनों का है, नब्बे परसेंट वोट हमारा है और बहुजन समाज बहुत जागरूक है। पचहत्तर साल का इस बार रिकॉर्ड टूटेगा, सूखा खत्म होगा। अब दलित, आदिवासी, पिछड़े, अल्पसंख्यक वोट नहीं देगा भाई। बिहार तो socialjustice की धरती, आप, आप मुझे लगता है आपको समाज विज्ञान पढ़ना चाहिए। बिहार में तो रामविलास पासवान जी कौन धन्ना सेठ के यहाँ पैदा हुए थे? गरीब घर के थे।
किसी के आने हुए
राजनीति में उनके रसूख है ना, लालू जी, नीतीश कुमार। ये socialjustice की धरती है। बिहार में जातिवाद के खिलाफ लड़ाई है, जातिवाद के खिलाफ लड़ाई है, जातिवाद है नहीं। यहाँ का बहुजन एकजुट होकर वोट करता है। तो वैशाली में इस बार बहुजन जीतेगा, आप गांठ बांध लीजिए। उनके पास धनबल है, पैसा, धनबल और पैसा से होता चुनाव जीता तो मोदी के बदले अंबानी अडानी होता। हमने द, हमें बहुजन समाज का एक एक आदमी जानता है, न भरोसा तो इन लोगों से पूछ लीजिए।
जानते तो हैं सर, लेकिन वैशाली में आपको उनको टक्कर देना, क्योंकि अभी तक सेवन, अभी तक आज़ादी के बाद ऐसा पहला मौका होगा कि आप उनके खिलाफ लड़ रहे हैं।
अब ये आप, आप हम्म, हम्म। अरे 2000 साल तक हम लोग को गुलाम बना के रखा था मनुस्मृति ने। बाबा साहब ने आज़ाद संविधान लिख दिया ना, तो 75 साल की, इस बार कह तो रहे 75 साल की गुलामी खत्म होगी, आप मान ही नहीं रहे हैं।
बिल्कुल सर।
हम कह रहे खत्म होगी, आप लिख लीजिए, 4 तारीख को मिलिएगा हमसे। इस बार बहुजन समाज वोट करेगा बहुजनों को। इस बार रिप्रेजेंटेशन की लड़ाई है, वहाँ कोई बैकवर्ड, दलित, पिछड़ा, ये सब एकजुट हैं। वो उनको वोट नहीं देगा जो 50 करोड़ 100 करोड़ में टिकट ला रहे हैं। जो 100 करोड़ में टिकट लेके आएगा वो तो 200 करोड़ कमाएगा ना।
आप सर किसी पार्टी से आ रहे हैं कि निर्दलीय आ रहे हैं सर?
ये सब 29 तारीख को पता हो जाएगा। 29 के नोटिफिकेशन है, 6 तारीख तक नामांकन है। हम बहुजन समाज के दम पर आ रहे हैं।
यानी आप किसी पार्टी से नहीं आ रहे सर?
मैंने कहा ना, बहुजन 29 तारीख को पता, सब बहुजन समाज के दम पर आ रहे हैं। मुन्ना शुक्ला के तरह जातिवादी नहीं है। याद है उन्होंने क्या बोला है?
जी बिल्कुल।
जेल में होना चाहिए इस आदमी को। ये जाति सूचक शब्द है, एस सी एस टी एक्ट में आदमी जेल जाना चाहिए था।
एफ आई आर तो हो चुका है लेकिन अभी तक नहीं गए, लेकिन उनकी तो
जब हम लोग बनेंगे सांसद तो जेल जाएँगे। ऐसे लोग समाज के लिए खतरनाक है जिनके दिमाग में आज भी मनुस्मृति है, जो जाति के नाम पर अपने आप को ऊंचा कहता है और दूसरे को नीचा कहता है। ये सब आदमी जेल जाना चाहिए, संसद नहीं, इसीलिए आए हैं।
आप आए हैं सर तो यहाँ पे तो देख ही रहे हैं, राकेश पासवान जी का स्थिति आप देख रहे हैं, जो एक
राकेश पासवान जी के परिवार से टिकट मिलना चाहिए था वैशाली से, उनकी पत्नी को मिलना चाहिए था।
हाँ
वही तो लड़ाई है भाई। हम इसलिए लड़ने आए हैं कि इस देश का 50 करोड़ बहुजन मुझे जानता है, बिहार के 5 करोड़ लोग जानते हैं। हमको देश भर के लोग चंदा दे रहे हैं ताकि इन बाहुबलियों और धनबलियों से लड़ा जा सके।
आज जो एक रामविलास जी एक स्लोगन दिए थे कि मैं उस घर में दीपक जलाने चला हूँ जहाँ सदियों से अंधेरा है, आज जो दूसरों को प्रकाशवान करने वाले राकेश पासवान, उनका घर खुद अंधेरा है सर।
तो गल, गलती अगर हमारे गार्जियन से गलती होगी तो उस गलती को सुधारेगी ना वैशाली की जनता। चिराग जी का घर तोड़ने वाली, रामविलास जी का 12 जनपद से सामान फेंकवाने वाली यही वीणा देवी हैं। यही पाला बदलें, यही परिवार तोड़ें, भाई भाई को लड़वाएं, पशुपति जी और चिराग जी से लड़ाएं, प्रिंस को लड़वा दिए।
राम, रामविलास जी थे तो रामचंद्र पासवान, रामविलास पासवान और पशुपति पारस में कभी लड़ाई हुई थी? हुई थी। तो कौन घर तोड़वाया? उन्हीं के पैसा से लोजपा चुनाव लड़ेगी, लेकिन वैशाली में उनका उनका जमानत जब्त होगा। बहुत समाज जग गया है, आपको लगता है ना समाज बहुत जग गया। सबको पता है कि रामविलास जी का घर किसने तोड़ा है, सबको पता है कि जातिवादी लोग कौन है और कौन पचहत्तर साल से वैशाली को गुलाम बनाए हुए है। यही तो आज़ादी की लड़ाई है।
आज जो वैशाली में है एक बहुत बड़े एक बदलाव की ओर वैशाली निकल चली है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि वैशाली में आज तक 75 साल तक ऐसा कोई भी कैंडिडेट नहीं हुआ जो वैशाली को न्याय दिला सके। लेकिन हम लोग हमारे सामने national dastak के जो वरिष्ठ पत्रकार हैं shambhu जी, जो देखना होगा ये वैशाली से किस तरह उनको चुनाव में कांटे का टक्कर देते हैं, क्योंकि वो जनबल हर चीज़ से आगे हैं और ये निकले हैं, सिर्फ इनका एक ही क्षमता है, वो इनका समाज है।
नहीं, हम धनबल से आगे नहीं है, बाहुबल से आगे नहीं, जनबल से आगे। एकदम सही बोले। जनता जो युवा है वो सब हमको जानते हैं। जो आज मोबाइल ने क्रांति किया है, हमारी भलाई किताबों से हुई है। बाबा साहेब किताब पढ़ के ना अधिकार दिलाएं, और हम मोबाइल है हमारे पास, इस करोड़ों रुपया के बराबर है। बहुजन समाज के युवाओं से पूछ लीजिए, सब हमको जानते हैं। और मैं इसी ज़िले का हूँ, वैशाली का ही रहने वाला हूँ। और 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 इस बार वैशाली में बहुजन, न धनबल न बाहुबल, बहुजन जातिवादियों की हार होगी। जिनके जुबान पर जाति है ना, जो अपने आप को ऊंचा और बाकी को नीच समझते हैं, उनकी जमानत जब्त होगी। आप लिख लीजिए, जनता मन बना चुकी है। हम ऐसी नहीं आए हैं, हम जनता का नब्ज जानते हैं।
ये आगे देखना बहुत ही दिलचस्प होगा कि किस तरह से वैशाली में इलेक्शन होता है। वहाँ पे बहुत कांटे की टक्कर हुआ, क्योंकि इनके साथ जन जन की समर्थन है, पूरा जन जो है बहुजन एक साथ है। देखना होगा कि किस तरह से इनके साथ आगे चुनाव होता है। धन्यवाद।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SCBRIBE करने के लिए रेड कलर के SCBRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।